bollywood के music डायरेक्टर bappi lahiri का मंगलवार रात 11 बजे उनहत्तर साल की उम्र में निधन हो गया है। उन्होंने mumbai के जुहू स्थित क्रिटी केयर हॉस्पिटल में अंतिम सांस ली। बताया जा रहा है कि उनकी तबीयत खराब होने के बाद मंगलवार को ही भर्ती किया गया था। music इंडस्ट्री में bappi lahiri को Disco King कहा जाता था। उनका असली नाम अलोकेश लाहिड़ी था। bappi lahiri music के साथ साथ सोना पहनने के अंदाज को लेकर भी जाने जाते थे। Bappi American rock star Elvis Presley के बड़े प्रशंसक थे। एल्विस अपनी परफॉर्मेंस के दौरान सोने की चेन पहना करते थे। एल्विस को ही देखकर bappi da ने प्रेरणा ली थी कि जब वो कामयाब हो जाएंगे तो अपनी एक अलग छवि बनाएंगे। कामयाब होकर bappi da ने सोना पहना, जिससे उन्हें इंडिया का गोल्ड मैन तक कहा जाने लगा। बप्पी का जन्म 27 नवंबर उन्नीस सौ बावन को कोलकाता में हुआ था। उन्होंने अपने अलग अंदाज की वजह से film इंडस्ट्री में अलग पहचान बनाई थी। बप्पी का इंडस्ट्री में 48 साल का करियर था। उन्होंने अपने करियर में तकरीबन 5000 गाने कंपोज किए। उन्होंने हिंदी, bengali, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़, गुजराती, मराठी, पंजाबी, उड़िया, भोजपुरी, आसमी भाषाओं के साथ साथ बांग्लादेश की फिल्मों और अंग्रेजी गानों को भी कंपोज किया था।